Hello and very welcome to one and all. तो 100 डेज क्वेश्चन प्रैक्टिस चैलेंज के Day 75 के क्वेश्चंस हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। तो Day 75 के जब हम डिस्कस कर रहे हैं, जैसा कि मैं हर एक वीडियो में बताता हूँ आपको, Day 76 के जो है क्वेश्चंस अपलोड हो गए हैं। आप ऐप पे जाके या फिर IFAS online dot com website पे जाके उस टेस्ट को आप दे सकते हैं और आपको देना भी चाहिए। ये कॉन्टिन्यूस 100 डेज तक चलेगा, तो आप रोज 5 नए क्वेश्चंस सॉल्व कर सकते हैं, उनका सॉल्यूशंस आपको यूट्यूब पे मिल जाता है। तो वही हम लोग कर रहे हैं। तो Day 75 के क्वेश्चंस डिस्कस करते हैं, Day 76 के सॉल्यूशंस आपको कल मिल जाएंगे, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन ये था, let's consider the two statements P and Q. पहला स्टेटमेंट क्या था? For any group G, G by Z G can never be a non-trivial cyclic group, and this is perfect. ये बिल्कुल सही है। ये क्यों करेक्ट है? अगर आप नॉन ट्रिवियल साइक्लिक ग्रुप लेते हो, you will get some contradiction. Let's say let G by Z G is a, और मैं क्या कंसीडर करता हूँ, let's say G by Z G is cyclic, तो अपने आप ही आप देखोगे कि वो ट्रिवियल बन जाएगा। Let's say G by Z G is cyclic, we know that G by Z G is cyclic if and only if G is abelian, जो कि नेक्स्ट पॉइंट लिखा है, G by Z G is cyclic if and only if G is abelian, which is, then आपको यह ये अलग होना चाहिए कि which of the following is correct. ये स्टेटमेंट है और बाद में आपको बताना है कि which of the following is correct, right. तो ये जो स्टेटमेंट है ये बिल्कुल करेक्ट है, ये जनरल स्टेटमेंट है, कोई प्रूफ करना चाहे तो इसको कर सकते हो। एक तरफ तो ये वैसे भी बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि अगर जी अबिलियन होगा तो जेड जी आपका जी के बराबर ही हो जाएगा, है ना। तो जी बाई जेड जी मतलब जी बाई जी वन ऑर्डर का आ जाएगा। दूसरी तरफ से भी प्रूफ कर सकते हो कि अगर G by Z G cyclic है तो जी कैसा होगा, अबिलियन। तो अगर ये स्टेटमेंट आप जानते हो तो ये भी आपका करेक्ट हो जाएगा। वही हम देख रहे थे कि let G by Z G cyclic, तो by the second statement Q implies that G is abelian, G is abelian by the second statement. और जी अबिलियन हो गया, इसका मतलब क्या हुआ कि जेड जी पूरा जी के बराबर हो गया। जेड जी अगर पूरा जी के बराबर हो गया तो जी बाई जेड जी आपका किसके बराबर हो गया, जी बाई जी के बराबर हो गया। जी बाई जी के बराबर हो गया मतलब क्या, ट्रिवियल हो गया। दिस इज ट्रिवियल, इसमें तो एक ही होगा ना element, that's all, G itself, right. तो आपका कैसा हो गया, ट्रिवियल, मतलब जी बाई जेड जी अगर साइकिल है, साइक्लिक है तो वो ट्रिवियल ही होगा, नॉन ट्रिवियल नहीं हो सकता। वही तो पी में लिखा है। तो दोनों स्टेटमेंट आपके करेक्ट हैं, है ना। तो दो statement, which of the following statement is correct, मतलब both P and Q, P and Q both. Option C was the correct answer. उम्मीद करता हूं आपने यही आंसर किया हो, नहीं किया है तब भी बताइएगा, किया है तब भी बताइएगा, है ना। नेक्स्ट देखिए, find the number of permutations in S8 which are the product of exactly two disjoint cycles. Exactly दो disjoint cycles वाले हमें S8 में परमुटेशन निकालने, मतलब 8 को आप ऐसे ब्रेक करिए ताकि उसमें एग्जैक्टली दो साइकिल्स हो। तो 8 को आप 4 प्लस 4 में ब्रेक कर सकते हो, है ना। 6 प्लस 2 में भी आप ब्रेक कर सकते हो, कोई और तरीका है, है ना।
फाइव प्लस थ्री में भी आप ब्रेक कर सकते हो एग्जैक्टली दो साइकिल्स, है ना। और कोई तरीका हो सकता है, सेवन प्लस वन में ब्रेक किया जा सकता है, और कोई तरीका, है ना, और मुझे नहीं लगता कोई हो सकता है। सेवन प्लस वन हो सकता है, सिक्स प्लस टू हो सकता है, फाइव प्लस थ्री हो सकता है, है ना। उसके बाद फोर प्लस फोर हमने लिख ही लिया है, और कोई नहीं हो सकता। तो ये चार हो सकते हैं। इन चारों टाइप के एलिमेंट निकाल लीजिए। चारों टाइप मतलब फोर फोर लेंथ की दो साइकिल्स, मतलब जिनका साइकिल डिकम्पोजिशन फोर कॉमा फोर हो, इस टाइप के कितने एलिमेंट होंगे, थोड़ा कैलकुलेशन हो जाएगा इसमें, पर कर सकते हैं आप। Eight factorial divided by four square which is sixteen into two factorial, तो ये कितना हो जाएगा eight into seven into six into five into four into three into two and divided by sixteen into two. Two से टू कैंसिल आउट हो गया, एट टू ज़ा सिक्सटीन, टू से टू ये भी कैंसिल कर दीजिए, तो ये हो जाएगा फाइव टू ज़ा टेन, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, forty two into three मैं कैलकुलेशन कर लेता हूँ, सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू होगा, फोर्टी टू इंटू थ्री करिए आप, फोर्टी टू इंटू थ्री करेंगे तो वन ट्वेंटी सिक्स हो जाएगा, और टेन करेंगे तो वन टू सिक्स जीरो आपको यहाँ से मिल जाएगा एलिमेंट फोर प्लस फोर टाइप के। अब सिक्स प्लस टू टाइप के निकालते हैं जिनका साइकिल डिकम्पोजिशन सिक्स कॉमा टू हो, मतलब eight factorial divided by six into two simply, right. So this is eight into seven into six into five into four into three into two, right, and divided by six into two, है ना। सिक्स और टू ये कैंसिल आउट हो गया, तो कितना मिला आपको, मैं कैल मल्टीप्लाई करा देता हूँ, तो eight into seven into five into four, correct. तो ये कितना आ जाएगा, five into four into three also, है ना। So this is equals to three into three into three three six zero. I hope so कि कैलकुलेशन गलत ना हो। इतने एलिमेंट आपको यहाँ से मिल जाएंगे। फाइव प्लस थ्री टाइप के आप निकालेंगे तो eight factorial divided by five into three, तो ये हो जाएगा आपका eight into seven into six, five और थ्री मैं कैंसिल कर देता हूँ तो five into four into two ये आ जाएगा। तो ये कितना हो जाएगा, एक सेकेंड दीजिए मुझे, हम्म ओके, तो ये कितना हो जाएगा आपका eight into seven into six, sorry eight into seven into six into six into four into two, four into two, two six eight eight. So this is equals to two six eight eight, sorry two six eight eight. I hope so कि कैलकुलेशन गलत ना हो, टू सिक्स एट एट, फाइन। तो ये हो गया इस टाइप के, और सेवन प्लस वन टाइप के और निकाल लीजिए। इधर दिख रहा है आपको सेवन प्लस वन टाइप के जब आप निकालेंगे तो आपको कितने मिलेंगे, eight factorial divided by simply seven. So this is equals to seven, eight factorial में से कम करेंगे तो eight into six into five into four into three into two, तो हो जाएगा five seven six zero, five seven six zero. इन सबको सम करो, आई होप सो कि आपका आंसर मैच हो जाए। Five seven six zero plus two six eight eight, two six eight eight plus Three three six zero, three three six zero plus one two six zero plus one two six zero, one three zero six eight. Perfect, option C is the answer for this question. इनको सबको नंबर्स को आप सम करिए, कितना कितना सम करना है मैं इधर लिख देता हूँ। Five seven six zero plus two six eight eight plus three three six zero plus, कभी कभी न्यूमेरिकल आंसर टाइप में ऐसे क्वेश्चन पूछ भी लिए जाते हैं ना, वन टू सिक्स जीरो, इन सबका सम करने पर आपको मिलेगा वन थ्री जीरो सिक्स एट। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर थ्री आपका क्या था, let n be the number of permutations in S eight. S eight में n क्या डिनोट करता है, number of permutations which are the product of exactly two cycles, then the value of n mod three. बिल्कुल वैसा ही क्वेश्चन है, पर वैल्यू अपने को निकालना है n mod थ्री का। तो लास्ट वाले क्वेश्चन में जो आपने पढ़ा है उसका यूज कर सकते हैं। तो n from the last question, from the last question, last question, last question से n का वैल्यू कितना आया था, n is equals to one three six zero eight, one three one three zero six eight, zero six eight. पूछा क्या गया है, n मॉडुलो थ्री, मतलब n को थ्री से डिवाइड करने के बाद रिमाइंडर कितना आएगा, और आई थिंक सो कि ये पूरा डिवाइड हो जाएगा। One three zero six eight divide by three करिए, थ्री टू ज़ा ट्वेल्व, वन थर्टीन, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन एंड वन सिक्सटीन, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, टू थ्री फाइव सिक्स, पूरा डिवाइड हो जा रहा है। इसका मतलब रिमाइंडर कितना आएगा, zero. So the answer is zero, zero इसका करेक्ट आंसर होगा। वी आर डन, हो गया, है ना, इजी है, कुछ मुश्किल नहीं है। जो लास्ट में आपके क्वेश्चन में दिया गया है क्वेश्चन नंबर टू में, वही एन है। एस एट में वो परमुटेशन जो इनके साइकिल डिकम्पोजिशन में केवल दो परमुटेशन, और वो कितने आए थे, कितने आए थे, है ना। तो एन का वैल्यू ये है, मॉडुलो थ्री पूछा गया तो जीरो आंसर हो गया। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, आ सकते हैं ऐसे क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आपने जीरो आंसर किया हो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, find the number of homomorphisms from K four to K four. K four से के फोर पे कितने हम होमोमॉर्फिज्म डिफाइन कर सकते हैं, चलिए डिस्कस करते हैं। मान लिया अगर आपको डायरेक्ट याद है तो आप बिल्कुल आंसर कर सकते हैं, मैं आपको समझाता हूँ कि कैसे आएगा। देखिए के फोर से के फोर पे मैंने मान लिया कि फाई एक होमोमॉर्फिज्म है। फाई होमोमॉर्फिज्म का जो कर्नल होता है वो नॉर्मल सब ग्रुप होगा, डोमेन में जो ग्रुप है, इधर जो ग्रुप है ना, और नॉर्मल सब ग्रुप के फोर के पास क्या होते हैं, तो पॉसिबल कर्नल फाई क्या होगा, normal sub group of K four. K four के पास नॉर्मल सब ग्रुप जेड वन टाइप का होता है, वन ऑर्डर का, सारे एक्चुअली नॉर्मल सब ग्रुप होते हैं ना। जेड टू टाइप का होता है, जेड टू टाइप के होते हैं तीन, दो ऑर्डर के तीन एलिमेंट होते हैं के फोर के पास, तो दो ऑर्डर के तीन सब ग्रुप्स, वो सब नॉर्मल कर्नल क्या हो सकते हैं, बन सकते हैं। इसकी जरूरत पड़ेगी इसलिए तीन मैंने लिख लिया। और एक खुद के फोर हो सकता है, ये कर्नल्स हो गए। बाई फर्स्ट आइसोमॉर्फिज्म थ्योरम इनके करस्पॉन्डिंग हम क्या कर सकते हैं, इमेज फाई निकाल सकते हैं, राइट। अगर मैं Z1 कर्नल लेता हूं तो हमारा इमेज किसके आइसोमॉर्फिक हो जाएगा, by first isomorphism theorem K4 by Z1। K4 by Z1 मतलब K4 के आइसोमॉर्फिक। K4 के पास K4 टाइप का सब ग्रुप बिल्कुल होता है, कितना होता है, एक सब ग्रुप होता है। तो इस केस में टोटल होमोमॉर्फिज्म कितनी होंगी, एक कर्नल है Z1 टाइप का, K4 टाइप का इमेज भी, ये जो बनता है इमेज, ये सब ग्रुप बनता है कोडोमेन में जो ग्रुप है। K4 के पास K4 टाइप का सब ग्रुप रहेगा, इमेज पॉसिबल है, कर्नल पॉसिबल है, सब कुछ पॉसिबल है, तो कम से कम एक तो होमोमॉर्फिज्म होगा ही ना। देखते हैं कितनी होंगी। तो एक कर्नल एक इमेज इनटू जो भी इमेज बनेगा उसका ऑटोमॉर्फिज्म भी आपको मल्टीप्लाई कराना है, ऑटोमॉर्फिज्म ऑफ K4 भी आपको यहाँ पे मल्टीप्लाई कराने हैं। तो कितने आ जाएंगे, ऑटोमॉर्फिज्म का जो ग्रुप बनता है K4 का, वो आई थिंक नेक्स्ट क्वेश्चन है जो कि हम बात करेंगे। Automorphism group of K4 is isomorphic to S3 के आइसोमॉर्फिक होता है, ठीक है। तो अभी नेक्स्ट क्वेश्चन शायद रहेगा वही। तो सिक्स आपको यहाँ से होमोमॉर्फिज्म मिल जाएंगी क्योंकि इसका ऑर्डर कितना आ जाएगा, order of S3 which is equals to six. तो सिक्स होमोमॉर्फिज्म इस केस में। लेट्स टॉक अबाउट जब हमारा इमेज कैसा, कर्नल कैसा रहेगा, Z2, तो उस केस में इमेज किसके आइसोमॉर्फिक होगा, K4 बाई Z2। आप शायद जानते हैं कि K4 बाई Z2 किसके आइसोमॉर्फिक होगा, Z2 के, क्योंकि ऑर्डर टू आएगा, K4 का ऑर्डर फोर, Z2 का ऑर्डर टू, तो Z2 के आइसोमॉर्फिक। Z2 सब ग्रुप बनेगा किसका, K4 टाइप का सब ग्रुप बनना चाहिए, K4 के पास सब ग्रुप होना चाहिए Z2 टाइप का, और होता है, तीन होते हैं सब ग्रुप्स, राइट। तो इस केस में टोटल होमोमॉर्फिज्म कितने बनेंगे हमारे पास, इस केस में बनेंगे एक तो पहले नंबर ऑफ आप कर्नल देखिए, तीन कर्नल से Z2 टाइप के, Z2 टाइप के इमेजेस कितने, वो भी तीन है के Z2 के K4 के पास, राइट। एंड आपको क्या करना है, ऑटोमॉर्फिज्म ऑफ Z2 जो कि फाई टू वो बनाता है, है ना। Zn पे कितने ऑटोमॉर्फिज्म डिफाइन कर सकते हैं, फाई एन, क्योंकि automorphism group of Zn is isomorphic to Un होता है। तो थ्री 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 जा नाइन, नाइन होमोमॉर्फिज्म आपको यहां से मिल जाएंगी। और जब आप पूरा group as a kernel consider करते हैं तो एक होमोमॉर्फिज्म मिलता है जिसको हम बोलते हैं ट्रिवियल। तो एक होमोमॉर्फिज्म यहां से, तो टोटल कितने हुए, six plus nine plus one, nine six fifteen plus one is sixteen total homomorphisms K four से K4 पर डिफाइन किए जा सकते हैं। तो option B is the answer for this question. किसी को अगर कुछ भी कंफ्यूजन है तो आप बिल्कुल पूछ सकते हैं, है ना, कमेंट करके आपको पूछना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नंबर ऑफ हो isomorphisms from Z2 cross Z2 to Z2 cross Z2, this is nothing but isomorphic to K4। यही तो होता है, K4 से K4 पे कितनी आइसोमॉर्फिज्म, सेम ग्रुप से सेम ग्रुप पे आइसोमॉर्फिज्म मतलब automorphism. So we need to find the automorphism group of K4 का ऑर्डर क्या होगा, ये हमें निकालना है। And the automorphism group of K4 this is isomorphic to S3, ये S3 के आइसोमॉर्फिक होता है। देखिए मैं जल्दी से समझाता हूँ, बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लूंगा, शायद आपको पता भी हो। देखिए ये इधर K4 मान लिया, इधर मैंने K4 मान लिया, E A B A B ये एलिमेंट होते हैं K4 के, इधर भी ले लिया।
A B. तो आप पॉसिबिलिटी देखिए, इधर से इधर कोई मैं मैप डिफाइन करूंगा तो देखिए ई के पास क्या इमेज होगा, आइडेंटिटी हमेशा आइडेंटिटी के पास जाता है तो कोई चॉइस नहीं है, आइडेंटिटी अंडर आइसोमॉर्फिज्म आइडेंटिटी पे ही जाता है, इवन अंडर होमोमॉर्फिज्म भी जाता है ना। अब अगर ए की बात करें तो ए का ऑर्डर क्या है, टू, और एलिमेंट का ऑर्डर प्रिजर्व होता है अंडर आइसोमॉर्फिज्म, तो दो ऑर्डर के एलिमेंट पे ही जा सकता है। इधर दो ऑर्डर के कितने एलिमेंट है, तीन, तो तीन चॉइसेस इसके पास। बी के पास कितने चॉइसेस, दो चॉइसेस हो जाएंगे क्योंकि एक एलिमेंट ए कैप्चर कर लेगा, है ना, एक एलिमेंट ए पे मैप हो जाएगा, तो बी के पास दो चॉइसेस बने बचेंगी। ए बी के पास कितनी चॉइस बचेगी, ए, तो एक चॉइस बचेगी। तो टोटल नंबर ऑफ चॉइसेस अगर आप देखोगे तो कितनी मिल रही है आपको, three into two into one, six choices है। तो जो ऑटोमॉर्फिज्म ग्रुप ऑफ के फोर है वो सिक्स ऑर्डर का ग्रुप होगा और ये नॉन अबिलियन ग्रुप होगा, ये भी कोई वेरीफाई कर सकता है। आप क्या कर सकते हो, यहीं से आप दो मैप ले सकते हो और दिखा सकते हो कि वो एक दूसरे के साथ कम्यूट नहीं करेंगे, तो ये नॉन अबिलियन ग्रुप होगा। और नॉन अबिलियन ग्रुप सिक्स ऑर्डर का क्या होता है, एस थ्री होता है, ये आप सब जानते हैं। सिक्स ऑर्डर के दो ग्रुप होते हैं, या तो जेड सिक्स होता है या एस थ्री। तो अगर आपको नॉन अबिलियन चाहिए तो ये तो नहीं ले सकते आप, टू पी ऑर्डर का ग्रुप है ना, six is equals to two into three, is that okay. तो group of automorphisms of S3 is isomorphic to group of automorphisms of K4 is isomorphic to S3, और S3 का ऑर्डर क्या होता है, implies that you can say the group of automorphisms of K4 is equals to group order of S3 which is equals to 6। तो 6 आपका करेक्ट आंसर होगा। अब यहाँ से आपको केवल नंबर पूछा गया था, तो अगर आपको ये नहीं भी पता है कि ऑटोमॉर्फिज्म ग्रुप ऑफ K4 S3 का आइसोमॉर्फिक होता है, तो केवल अगर नंबर भी आप निकाल लेते तब भी काम चल जाता है ना। So six is the answer for this question. Next question देखिए, आई थिंक ये पांच नंबर क्वेश्चन था, ये लास्ट क्वेश्चन था आपका, ये था डे 74 के, डे 75 के क्वेश्चंस का सॉल्यूशन। डे 75 के क्वेश्चन, 76 के क्वेश्चंस आपके अपलोड हो गए हैं, सॉल्व करिए और उसके सॉल्यूशन का वेट करिए, कल हम लोग उसको डिस्कस करेंगे। Okay, thank you so much and will see you in the next discussion. Thank you once again, take care and bye bye.